तो दोस्तों, अमेरिका भारत के साथ कितना डबल गेम खेलता है वो आप सभी को आगे इस रिपोर्ट के माध्यम से पता चल जाएगा, क्योंकि अमेरिका बार बार डींगे हाँकता फिरता है कि हम भारत को अपना सच्चा दोस्त मानते हैं और भारत के खातिर हम कुछ भी करेंगे। परंतु असल बात, जब भारत को न्यूक्लियर अटैक सबमरीन देने की आई थी तो अमेरिका ने भारत को यह सबमरीन देने से साफ इनकार कर दिया था, जबकि इन्होंने पिछले साल ऑकस के नाम से एक ग्रुप भी बना लिया था, जिसमें ब्रिटेन और अमेरिका मिलकर ऑस्ट्रेलिया के लिए एडवांस न्यूक्लियर अटैक सबमरीन देंगे और उसकी तकनीक भी ऑस्ट्रेलिया को दी जाएगी। पर जब भारत ने इस संगठन में शामिल होने के लिए अमेरिका से कहा तो अमेरिका ने कहा कि हम इस संगठन का विस्तार नहीं करेंगे और इसका मकसद केवल हमें ऑस्ट्रेलिया को न्यूक्लियर अटैक सबमरीन देना ही है और हम केवल ऑस्ट्रेलिया के लिए ही इस संगठन में न्यूक्लियर अटैक सबमरीन का प्रावधान रख रहे हैं। जबकि ब्रिटेन ने भारत का समर्थन किया था कि भारत के पास एक विशाल नौसेना है और यदि भारत के पास एसएसएन हो जाएगी तो चीन को काउंटर करने के लिए ऑकस को काफी ज्यादा आसानी होगी, परंतु अमेरिका ने भारत को परमाणु पनडुब्बी और इसकी तकनीक देने से साफ इनकार कर दिया था। परंतु आज लगभग एक साल बाद अमेरिका का मन पलटा है और अमेरिका अब ऑकस संगठन का विस्तार करने का विचार कर रहा है। दरअसल स्क्रीन के ऊपर आप सभी आर्टिकल देख सकते हो जिसमें यह जानकारी दी गई है कि अमेरिका, यूके और इसके अलावा ऑस्ट्रेलिया की एक मीटिंग होने वाली है जिसमें ऑकस संगठन का विस्तार किया जाएगा और इसमें नए सदस्य को जोड़ा जाएगा जो कि चीन को काउंटर करने के लिए इन तीनों ही देशों की मदद करेगा। और इसमें संभवतः जापान का नाम सामने निकल के आया है कि जापान को ऑकस का नया सदस्य बनाया जा सकता है और इसके बाद फिलीपींस का भी नंबर है। परंतु इसमें भी अमेरिका ने एक बड़ी शर्त रख दी है कि जो नया मेंबर ऑकस के तहत हम बनाएँगे उसको हम अपनी एडवांस न्यूक्लियर अटैक सबमरीन की ना तो तकनीक देंगे और ना ही वो पनडुब्बी अगले नए देश को मिल पाएगी। यानी जापान और फिलीपींस यदि इस संगठन का सदस्य बन भी जाते हैं तो भी उनको न्यूक्लियर अटैक सबमरीन नहीं मिलेगी जो कि ऑस्ट्रेलिया को मिलने वाली है। हालाँकि आप सभी को क्या लगता है और अमेरिका के इस दोहरी नीति के ऊपर आप सभी क्या कहोगे कि आप भारत को इस ग्रुप के अंदर अब शामिल होना चाहिए या फिर नहीं? कमेंट बॉक्स में फिर आप दीजिएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।